दोस्तों अगर आपके पास भी Moto G2022 है या दोस्तों Android 11 में या 12 में कोई भी डिवाइस है आपके पास बाइपास का मसले है FRB देखें दोस्तों लोक आ रहा है दोस्तों कैसे इसको बाइपास करना है अभी तक कि सबसे आसान ट्रिक वदाऊंगा जो आप उससे बिल्गुल च्रिफ चार से पांच मेंड के दर कर लेंगे तो दोस्तों शुरू करते हैं आप मेरे मैचट को फोलो किजिए यहां पर दोस्तों आपने वाइफाइ करेक्ट कर लेना है दोस्तों देखिए हमारा प्रेक्टर्ण रिक्वाइर है यहां पर यहां पर जीमेल यहां पर रिक्वाइर होगा हमने मेन स्कीन प्याना है इंटरफेस पर गोलिम अप एंड डाउन को दोनों को एक साथ प्रेस कर केखना है कर देंगे डबल टेप करना है यहां पर ओपन गूगल असिस्टेंट ओपन सेटिंग्स दोस्तों कुछ इस तरह हमने सेटिंग्स भाजना है दोनों बटनों को एक साथ प्रेस कर रखेंगे दोस्तों एंड टॉप बैक को अप कर देंगे अब करना का है दोस्तों हमने निक्या ना है सबसे पहले एकसेसिबिलिटी में आएंगे दोस्तों एकसेसिबिलिटी मेनियो में आएंगे यहां पर हमने शॉर्टट को ओन कर लेंगा है देखिए यह वारा शॉर्टट ओन हो चुका है वापीस आएंगे अब एप्स मेंगे दोस्तों अल एप्स एंड़ुट ओटो डिसेबल कर देंगे यहां पर वापीस आएंगे एंड़ुट सैटप को दोस्तों पर स्टॉब कर देंगे फिसते वापीस आएंगे निचे आएंगे हम लोग दोस्तों Google Play Service पे इस प्ले सर्विस को भी दोस्तों हमने यहां से डिसेबल कर देना है इसको डिसेबल करने के पाद तो आपने जस्ट फोन को रिस्टार्ट कर ले रहे है हमारा रिस्टार्ट हो गया है स्टार्ट करेंगे इसको अब आप है दोस्तों हम देखिए हमारा कनेक्ट है देखिए दोस्तों प्रोब्लम यह आई है कि हमारा फोन यहां पर लोडिंग करता रहेगा तो हमने करना क्या है वाइफा वाले इंटरपेस पर एकसेसबिलिटी मेनियों पर आएंगे दोस्तों असेस्टेंड पर सेटिंग्स गूगल प्ले सर्विस्ट को हमने यहां से इनेबल कर देना है जैसे दूस्ते इनेबल करेंगे हम हमारे पास कि प्रॉप्ट आप्शन दोस्तों वीडियो कर आपके लिए helpful है तो लाइक करें चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करें जिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ थैंक्स वर वाचिंग